कि Cigarette से भी हम कुछ सीख सकते हैं, Cigarette के इतिहास को देखकर। जब आप Cigarette को गीता की दृष्टि से, शास्त्रों की दृष्टि से देखोगे तो वो भक्ति है। 11 मिलियन लोग Cigarette पीना शुरू कर दिया उन लोगों ने। अब मीडिया पे बड़े बड़े एक्टर को हायर करेंगे और वो Cigarette पियेंगे। अब Cigarette के पैकेट पे खोपड़ी बना दो, ऐसा करते हैं, Cigarette के ऊपर छाप फोटो ही लगा देते हैं कैंसर की। Cigarette कंपनी घबरा गई, अब तो बंद हो जाएगी Cigarette. अगर हम स्त्रियों को इससे Cigarette पिलवा दें, और लड़कियां Cigarette क्यों फूकती हैं, मैं भी महान हूँ। देखो, जब एक्टर लोग पी रहे हैं, जब मूवी में बड़े बड़े साइंटिस्ट, जब डॉक्यूमेंट्री में साइंटिस्ट पी रहे हैं, तो हम भी पियेंगे। तो उन्होंने कहा ये हमारी मशाल है। <laughs> नहीं, जो Cigarette नहीं पीता वो घोंचू लगता है ना हॉस्टल में। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारे 25वें गुरु कौन है? Cigarette. हम Cigarette से क्या सीखते हैं? अगर शास्त्रों की दृष्टि से Cigarette देखें तो हमें क्या सीखने को मिलेगा? एटलीस्ट पांच चीज़ें सीखने को मिलेंगी। और भगवान बहुत खुश होंगे कि देखो भाई मेरी, इसने तो Cigarette से भी सीख लिया, खराब चीज़ से भी कुछ ना कुछ सीख लिया। यही तो बुद्धिमानता है। बुद्धिमान व्यक्ति तो वो है जो कूड़े से भी हीरा निकाल ले। तो अब पांच चीज़ें सीखते हैं Cigarette से। पहली चीज़ है, पहली जो सीख है Cigarette से मिलती है कि कुछ लोग तो Cigarette फूकते हैं और कुछ लोग लाइफ को Cigarette की तरह फूक देते हैं। ये पहली सीख है। और भगवान गीता में खुद कह रहे हैं, गीता की दृष्टि से देखेंगे तो समझ आएगा। गीता में सोलहवें अध्याय के सातवें श्लोक में भगवान ने बोला है, प्रवृत्तिम च निवृत्तिम च जना ने जना न विदुर असुरा, कि जो आसुरी लोग होते हैं, यहाँ पे आसुरी का मतलब क्या है? असुर के कई मतलब है, बट यहाँ पे एक मतलब संस्कृत डिक्शनरी में अगर आप देखेंगे तो असुर का एक मतलब है, अ मतलब नहीं, सु मतलब सुष्टु, र मतलब रतः, जिसका मन किसी चीज़ में नहीं लगता अच्छी तरह, सुष्टु मतलब अच्छी तरह, रथ मतलब लगना, मन भागता रहता है, चंचल मन होता है। तो गीता कहती है कि जिसका मन चंचल है, जिसका मन स्थिर नहीं है, वो व्यक्ति अपनी लाइफ Cigarette की तरह फूंक देगा, क्योंकि उसके लाइफ में कोई सही डिसीजंस ले नहीं पाएगा, कभी के डिसीजन कभी वो डिसीजन, कोई उसकी लाइफ में मत ही नहीं होगा, कोई उसकी लाइफ का कोई मीनिंग ही नहीं होगा, और भगवान में लगना तो बहुत दूर की बात है। तो उसकी लाइफ में टेंशन, स्ट्रेस यही चलता रहेगा। पहली सीख ये। दूसरी सीख ये मिलती है कि जो महान लोग करते हैं वही बाकी लोग फॉलो करते हैं। अब ये भी गीता में यद आचरति श्रेष्ठ सत्ततेव तरो जना, ये भी गीता का श्लोक है, ती, तीसरे अध्याय का इक्कीसवां श्लोक। जो जो महान लोग करेंगे वही बाकी लोग करते रहेंगे।
अब ये सीख हमें Cigarette से मिलती है। अगर आप Cigarette का इतिहास उठा के देखें तो Cigarette, वैसे तो Cigarette को एक शास्त्रों में धूम्रपान कहते हैं, धूम्रपान आयुर्वेद में है ही, हज़ारों साल से लोग धूम्रपान करते थे, मगर धूम्रपान वो हेल्थ के लिए, मेडिसिनल पर्पस के लिए होता था, या हो या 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 योगी लोग करते थे जो जो हिमालय में बर्फ़ में बैठे हैं बिना कपड़ों के, अपने शरीर को गर्मी देने के लिए, वो भी मेडिसिनल पर्पस था। मगर 1920 बीस में, मतलब पहले विश्व युद्ध के बाद, ऐसी ऐसा हुआ, कुछ ऐसा हुआ कि Cigarette ने पूरे संसार को अपने वश में कर लिया। सब लोग Cigarette पीने लगे। उसके बाद 1920 से लेके 1970 तक 11 मिलियन लोग Cigarette पीना शुरू कर दिया उन लोगों ने। उसमें स्त्रियां और पुरुष दोनों दोनों थे। अब ये कैसे हुआ? वेल, जब Cigarette जब Cigarette आई मार्केट में तो उसके साथ साथ रिसर्च भी आई कि भी Cigarette पीना तो गलत है, बहुत ही बुरा है, उससे तो कैंसर होता है, उससे ये होता है, उससे वो होता है, उससे वो होता है। तो Cigarette कंपनियां घबरा गई, उन्होंने कहा कि भैया अब क्या करें, ये तो रिसर्च आ गई। तो लॉ ने पास किया कि अब Cigarette पे लिख दो cigarette smoking is injurious to health. पहले लिखा आता था ना छोटा सा पी नीचे line, cigarette smoking is injurious to health. तो कंपनी वाले ने कहा हमारी Cigarette बंद हो जाएगी, हम क्या करें क्या करें क्या नहीं करें। तो एडवर्टाइजमेंट कंपनियों के पास गए लोग। तो तो 1920 में एक व्यक्ति था एडवर्ड बर्ने, बहुत फेमस है, उसने कहा चिंता मत करो, इनको करने दो जो करना है, हम अपना काम करेंगे। उसने उसने कहा हम मीडिया पे हम मीडिया पे बड़े बड़े एक्टर को हायर करेंगे और वो Cigarette पिएंगे एक्टर, और हम बड़े बड़े फेमस लोगों को टीवी पे लाएंगे और वो Cigarette पियेंगे। जब वो Cigarette पियेंगे तो बाकी लोग भी Cigarette पियेंगे। यददाचरति श्रेष्ठ तदेव तरो जना। तो उन्होंने कहा चलो ठीक है, तो एक्टर पीने लगे वो। तो लॉ ने कहा, तो लीगल लोग आ गए और एनजीओ आ गए, उन्होंने कहा यार ये तो बहुत लोग पीने लगे, अब सब लोग सब, सब लोग सब लोग बीमार हो जाएंगे, तो अब क्या करें हम, कुछ करना पड़ेगा। एडवर्ड बर्ने ने कहा कोई करने की ज़रूरत नहीं है, अब हम और मीडिया पे करते हैं और एडवर्टाइज करते हैं। यहाँ पे लॉ ने क्या किया, उन्होंने कहा भाई ऐसा है, no cigarette smoking is injurious to cigarette smoking injurious to health, इसको छोड़ के अब Cigarette के पैकेट पे खोपड़ी बना दो। पता है बीच में आया था ना खोपड़ी था और ऐसे था कि ये हाल हो जाएगा तुम्हारा। Cigarette कंपनी घबरा गई, अब तो बंद हो जाएगी Cigarette. एडवर्ड बर्ने का कुछ नहीं होगा, चिंता मत करो, जब तक मीडिया है, जब तक जब तक ये हॉलीवुड एक्टर, जब तक फेमस लोग कर रहे हैं, सब लोग फॉलो करेंगे, आप चाहे कितना ही कुछ रिसर्च डाल दो। और यही हुआ, तब भी लोग Cigarette पी रहे थे। और फिर लॉ ने कहा भैया इससे भी नहीं रुक रहा, ऐसा करते हैं Cigarette के ऊपर छाप फोटो ही लगा देते हैं कैंसर की। आपने देखा होगा बचपन में, अभी भी वो Cigarette पे आता है, वो जी निकली रहती है, अब इतना बड़ा कैंसर <laughs> निकला होता है, कभी यहाँ कैंसर होता है, कभी यहाँ कैंसर होता है, कि लोग घबरा जाएंगे फिर Cigarette पीना छोड़ देंगे। क्या हुआ, फिर भी नहीं <laughs> छोड़ा लोगों ने, क्योंकि भाई जब एक्टर लोग पी रहे हैं, जब मूवी में बड़े बड़े साइंटिस्ट, जब डॉक्यूमेंट्री में साइंटिस्ट पी रहे हैं, तो हम भी पियेंगे।
ये होता है आचरित। Cigarette के इतिहास से सीखने को मिलता है कि जो लोग महान लोग करते हैं वही बाकी लोग फॉलो करते हैं, चाहे कितना ही ज्ञान दे दो, चाहे कितना ही रिसर्च कर लो, कुछ काम नहीं होगी। इसीलिए हमारे समाज के जो उच्च वर्ग के लोग हैं उनका आचरण अच्छा होना चाहिए। रिसर्च से कोई नहीं बदल सकता। रिसर्च कितनी करते रहो, रिसर्च तो कितनी हो गई, इंटरनेट खराब है बच्चों के लिए, सब करते हैं। क्यों? क्योंकि क्योंकि मम्मी लगी पड़ी है वहाँ इंटरनेट पे, पापा लगे पड़े हैं, कितना रिसर्च कर लोगे, क्या होगा, कुछ नहीं होगा। ये दूसरी शिक्षा। तीसरी शिक्षा मिलती है कि पता है लोग Cigarette क्यों पीते हैं? एक तो एक तो कारण कि Cigarette पीने की लोगों को लत लगी होती है, है नहीं, लत बहुत होती है, लत लगी है। मगर ये दूसरा एक बहुत बड़ा कारण है कि Cigarette जब शुरू हुई थी, Cigarette को फैलाने के लिए 1920 में ये जो एडवर्ड बर्ने था, इसने कहा हम ऐसा करते हैं कि हम लोग उस 1920 से पहले स्त्रियां Cigarette नहीं पीती थी। अब उन्होंने, मगर स्त्रियों को था कि हम भी स्वतंत्र बने, हमें दबाया जा रहा है, हमें मर्द दबा रहे हैं, मर्द ही Cigarette पीते थे। तो उन्होंने कहा अगर हम स्त्रियों को इससे Cigarette पिलवा दें तो उनको लगेगा मर्द के समान हो गए, जेंडर इक्वालिटी हो गई, हम भी स्वतंत्र हो गए, और फिर हमारी Cigarette भी बिकेगी, उन हमारा काम भी हो गया, उनका काम भी हो गया। हमारा काम Cigarette बेचना था, Cigarette खरीदेंगी वो, उनका काम हो गया कि उनको लगेगा कि हम तो आदमियों के इक्वल हो गए। और यही हुआ। उसको उसको बोलते थे टॉर्च ऑफ फ्रीडम। तो औरतों की बड़ी सारी फोटोज आई उसमें Cigarette फूकते हुए, पिक्चरों में फिर औरतें दिखाई Cigarette फूकते हुए, और उनको बोला ये क्या है, Cigarette टॉर्च ऑफ फ्रीडम। जैसे वो नहीं होता, क्या कहते हैं किसमें, स्वतंत्र दिवस पे जाते हैं ना मशाल लेकर, तो उन्होंने कहा ये हमारी मशाल है। <laughs> और आप देखो अब एक्चुअली जो भी Cigarette पीता है वो इसीलिए पीता है, सिर्फ लत नहीं होती। आ, लड़के क्यों पीते हैं, उनको फीलिंग आती है मैं महान हूँ, मैं सुपीरियर हूँ, लड़कियों को पटाने के लिए, लड़कियों की इमेज में वो महान हो जाएगा, यानी जो Cigarette नहीं पीता वो घोचू लगता है ना हॉस्टल में। और लड़कियां Cigarette क्यों फूकती हैं, मैं भी महान हूँ, देखो <laughs> मैं भी किसी से कम नहीं हूँ। ये फीलिंग आती है सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, स्वतंत्रता की फीलिंग, क्योंकि इस स्वतंत्रता से जोड़ा गया है मीडिया ने, मीडिया ने जोड़ा है स्वतंत्रता से Cigarette को, टॉर्च ऑफ फ्रीडम, मशाल बना के। तो आ, ये हमें फीलिंग की, स्वतंत्रता की जो लत लगी है वो Cigarette ने डाली है। उसमें ऑफ कोर्स बहुत और भी बहुत कारण है, मगर Cigarette बहुत का, बड़ा कारण है। तो ये Cigarette से जुड़ी हुई है स्वतंत्रता की फीलिंग। गीता में भगवान, गीता में यही लिख रहे हैं भगवान, स्वतंत्रता की जो Cigarette का जो निकोटीन है उसकी लत तो बहुत छोटी चीज़ है। मैं महान हूं, मैं स्वतंत्र हूं, इसकी लत किसको लग गई फिर वो नहीं हट सकती। ये तीसरी शिक्षा है। चौथी शिक्षा है कि जो स्वतंत्रता की जो फीलिंग आ रही है ना हमें, जो स्वतंत्रता का जो भावना आ रही है Cigarette पी के, ये सब कोरा झूठ है।
क्योंकि भगवान ने गीता में बोला है तीसरे अध्याय के सत्ताईसवें श्लोक में, अहंकार विमूढ़ आत्मा कर्तारम इति मन्यते। जो सोचता है कि मैं स्वतंत्र हूँ, करतार हम, गीता में लिखा है कि ये तो अहंकार की वजह से ये झूठा है। क्योंकि आप किसी भी cigarette पीने वाले से पूछो, किसी भी शराब पीने वाले से पूछो कि शराब तू पीता है या शराब तुझे पीती है, ऐसे आदमी cigarette नहीं पीते, cigarette ही आदमी को पी जाती है जब लत लग जाती है। वो स्वतंत्र नहीं है, उसको लग रहा है मैं स्वतंत्र हूं, भावना वैसी है मगर cigarette के कंट्रोल में है, cigarette के अंडर है, cigarette का गुलाम बना पड़ा है। यही है नहीं, cigarette को छोड़ नहीं पा रहा। ये चौथी शिक्षा है। और पांचवी शिक्षा ये है कि <coughs> कि वे cigarette लोग क्यों पीते हैं? स्ट्रेस हटाने के लिए। आप किसी से पूछो cigarette क्यों पी रहा है, एक सीधा आंसर आएगा, फ्रेश होता है, स्ट्रेस हटता है, फ्रस्ट्रेशन हटती है। यही है ना, जब जब कॉर्पोरेट में बीच में बीच में जब ब्रेक मिलता है तो नीचे जाके फूकते हैं कि भी स्ट्रेस हट जाए। अब पांचवी टीचिंग ये है कि कुछ लोग cigarette फूकते हैं स्ट्रेस हटाने हटाने के लिए, कुछ लोग भगवान की शरण लेते हैं स्ट्रेस हटाने के लिए, मगर किसी ना किसी की शरण तो लेनी पड़ेगी आपको स्ट्रेस हटाने के लिए। <laughs> पांचवी टीचिंग है, किसी ना किसी की शरण में जाना पड़ेगा स्ट्रेस हटाने के लिए। या तो cigarette की शरण में जाओ स्ट्रेस हटाने के लिए, या लड़की की शरण में जाओ स्ट्रेस हटाने के लिए। है नहीं, गर्लफ्रेंड तभी तो बनाते हैं, उससे एक आलिंगन करेंगे हट जाए। या ये बच्चों की शरण लो, बच्चों को बच्चों की शक्ल देखेंगे, मेहनत करके घबरा कहेंगे अरे मेरा स्ट्रेस हट गया। या भगवान की शरण ले लो। तो cigarette से अच्छा तो भगवान की शरण है ना स्ट्रेस हटाने के लिए, ज़्यादा बेटर है। तो मैं एक बार दक्षिण भारत में था, तो वहाँ पे मुझे एक आयुर्वेदिक डॉक्टर मिला। तो उसने कहा कि तुम मुझे जंगल में छोड़ दो, मैं हर पौधा हर वृक्ष का इस्तेमाल कर लूँगा, हर चीज़ औषधि है, मगर व्यक्ति का है सब एक था। तो उसी प्रकार अगर हमारे दृष्टि ठीक होगी, अगर हमारी दृष्टि में शास्त्र होंगे, शास्त्र चक्षु, शास्त्रों की आंखों से देखेंगे तो हमें एग्जैक्टली दिखाई देने लगेगा कि हर चीज़ से हम सीख सकते हैं, cigarette से भी सीख सकते हैं कुछ ना कुछ, पर शास्त्रों की दृष्टि होनी चाहिए। और इसीलिए श्रीमद् भागवतम में एक बहुत बड़े ऋषि थे जिनका नाम था दत्तात्रेय मुनि थे, दत्तात्रेय मुनि, और उन्होंने 24 गुरु बनाए थे अपने। अब उसकी मैं चर्चा नहीं कर रहा, मगर उसमें से जैसे उन्होंने गुरु बनाया आसमान को, आसमान से उन्होंने सीखा जिस प्रकार आसमान उदार होता है उसी तरह संतों का हृदय उदार होना चाहिए। उन्होंने पानी से सीखा, जिस प्रकार पानी ऊपर से नीचे बहता है उसी प्रकार एक साधु हमेशा नीचे की तरफ जाता है, दीन होता है। उन्होंने पृथ्वी से सीखा, कि पृथ्वी की तरह सहनशीलता होनी चाहिए। पृथ्वी पे हम सब बनाते हैं, खोदते हैं, माइंस करते हैं, फार्मिंग करते हैं, बट पृथ्वी सहन करती है, फिर भी हमें देती है। तो इस तरह से उन्होंने चौबीस गुरु बनाए, चौबीस गुरु थे। उन्होंने मछली से सीखा, उन्होंने एक स्त्री से सीखा, उन्होंने इस तरह से। और हमारे पच्चीसवां गुरु है, हमने पच्चीसवां गुरु बनाने Cigarette. आप भी कहीं गुरु बना सकते हैं, मगर उसको, उसके लिए आपके पास शास्त्र की दृष्टि होनी चाहिए। इसीलिए तो हम कहते हैं इतनी सारी शिक्षाएं मिलती हैं इस Cigarette से, इसीलिए हम कहते हैं कि हमारे 25वें गुरु कौन है? Cigarette. Hare Krishna.